हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Trusthi ka kitchen's में। आज हम बनाएंगे घर पर ही फेस पैक, जिसे हम तैयार करके हमारी बॉडी पर जितना भी कालापन है या धूप की वजह से कालापन आ जाता है, जैसे हाथ, पाँव, गर्दन और चेहरे के ऊपर, तो हम इस नेचुरल फेस पैक से हमारी बॉडी का कालापन दूर करेंगे। हमारे घर के अंदर ही बहुत सारा ऐसा सामान होता है जिससे हम घर के नेचुरल तरीके से फेस पैक बनाकर हमारी बॉडी का कालापन दूर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यकीन मानिए ये बहुत ही अच्छा फेस पैक बनेगा और आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगा। तो हमारे घर के अंदर आलू सभी के घरों में होता है, क्योंकि हम लगभग बच्चों को और बड़ों को सभी को आलू की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो फ्रेंड्स, आज का फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले हम इस आलू का यूज़ करेंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा आलू कट कर लिया है और इसके बाद मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो आप भी इसी तरीके से इस आलू का कद्दूकस करना है और कद्दूकस होने के बाद हमें इसका छिलका साइड में रख देना है और इसका जो कद्दूकस होता है उसमें से हमें इसका जूस निकालना है, यानी इसका रस निकालना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें इस तरीके से इसका कद्दूकस करना है। आलू का कद्दूकस करने के बाद हम लेंगे एक कटोरी और कटोरी में इसका हम आलू का रस निकाल लेंगे फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से हमें आलू का रस निकालना है। आलू का पूरा, आलू को पूरी तरह हमें निचोड़ लेना है इस तरीके से देखिए। और फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर बता देती हूँ कि आधा आलू से हम एक बार का फेस पैक बहुत ही अच्छे से बना सकते हैं, क्योंकि इसमें इतना रस निकलता है। और अब हमें लेना है हाफ टमाटर। तो टमाटर का भी हमें इसमें रस लेना है। तो यहाँ पर मैंने टमाटर का जूस ले लिया है और इसके जो बीज हैं हम इसको छन लेंगे, यानी इस बीज को हमें हटा देना है। और आप अगर चाहे तो इस टमाटर को भी कद्दूकस करके और फिर रस निकाल सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर इसके बीज को निकाल लेती हूँ। आलू और टमाटर का रस डालने के बाद फ्रेंड्स, हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच बेसन और एक चम्मच गेहूं का आटा। और अब इसमें मिलाएंगे हम शहद। शहद हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इसमें हमारी स्किन के ऊपर ग्लो आता है और खोई हुई चमक भी वापस से आ जाती है। तो हम इसमें शहद ऐड करेंगे। और फ्रेंड्स, जहाँ तक हो शहद ओरिजिनल ही लीजिए। और उसके बाद हम ऐड करेंगे चुटकी भर हल्दी। तो हल्दी हमारे बॉडी के लिए बहुत अच्छा रहता है। अब हमें मिक्स करके अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। थोड़ा सा अगर टाइट रहता है तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच गाय का दूध। अगर कच्चा दूध है तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना आप थोड़ा ठंडा दूध करके डाल दीजिए, गर्म दूध मत डालिए फ्रेंड्स। अब इसमें हम एक चम्मच गाय का दूध मिला देते हैं। तो इन सभी चीज़ों से हमारे चेहरे पर इतनी ग्लो आ जाएगी फ्रेंड्स। हफ्ते में दो या चार बार आप अवश्य कीजिए, इससे हमारे चेहरे पे, स्किन पे ग्लो आएगी, साथ ही चेहरे की चमक आएगी और साथ में हमारे जो चेहरे पे छोटे-छोटे बाल होते हैं वो भी इस बेसन और शहद की वजह से हट जाएंगे। तो फ्रेंड्स, धीरे-धीरे इसका रिजल्ट मिलता है, एक दिन में नहीं मिलता।
हफ्ते में दो चार बार इस तरीके से फेस पैक लगाने से इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा मिलता है। तो अब हमें हमारे बॉडी पे या फिर फेस पे इस तरीके से अप्लाई करना है। यहाँ मैं डेमो के लिए हैंड पे लगा कर दिखाती हूँ, यानी मेरे हाथ पे ऊपर लगा कर दिखाती हूँ। तो हमें फ्रेंड्स इस तरीके से इस फेस पैक को लगा लेना है। इस फेस पैक को आप अपने गर्दन के ऊपर, पाँव के ऊपर, हाथों के ऊपर या फिर अपने चेहरे के ऊपर लगा सकते हो। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर आपको नींबू सूट होता है तो नींबू डालिए, वरना आप मत डालिए। तो अब हमें इसको अच्छे से धीरे धीरे इसमें मसाज करनी है इसी तरीके से। तो फ्रेंड्स जैसे जैसे हम अपने हाथों से मसाज करेंगे तो वैसे वैसे हमारे बॉडी का जितना भी कालापन होगा वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। इस फेस पैक को चेहरे पर लगाने से और उसके बाद धीरे धीरे मसाज करने से ये चेहरे की डेड स्किन को निकालता है। साथ ही हमारे नाक पे और या फिर हमारे जैसे गाल के ऊपर काले काले पिंपल्स हो जाते हैं तो उसको भी ये निकालने में बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। तो फ्रेंड्स, आप इस फेस पैक को एक बार अपने चेहरे के ऊपर ज़रूर अप्लाई कीजिए। इससे आपको धीरे धीरे हफ्ते या दो हफ्ते के अंदर रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा। क्योंकि फ्रेंड्स, ये फेस पैक हमने हमारे घर के नेचुरल चीज़ों से बनाया है, इसमें कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। तो आप इस रेमेडी को एक बार ज़रूर यूज़ कीजिए। तो अब हम इस हाथ को धो लेते हैं, जैसे हमें पाँच या दस मिनट तक धीरे धीरे इसी तरीके से मसाज करनी है अपने हाथों पे या फिर चेहरों पे। और उसके बाद हम एक साधारण पानी से वॉश कर लेते हैं अपने हाथों को। तो फ्रेंड्स, मैं आपको मेरे हाथों को वॉश करके दिखाती हूँ कि इसमें कितना अंतर आया है। आप देख पाओगे पहले और अब में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने अपने हाथों को वॉश कर लिया है। तो अभी मैंने कोई भी साबुन या फिर डिटर्जेंट का यूज़ नहीं किया है, सिंपल साधारण पानी से वॉश किया है। तो आप देख सकते हो कितना रिजल्ट अच्छा मिलता है फ्रेंड्स। और इसी तरीके से अपने हाथ, पाँव और गर्दन और चेहरे को क्लीन कर सकते हो। आई होप कि आज का वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया है। अगर पसंद आता है तो फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलती हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.